तो भाई सबसे पहले नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि तुम्हारे हिसाब से सबसे घटिया और सबसे रद्दी फिल्म कौन सी है। लिखो कमेंट सेक्शन में टिक टिक वन, टिक टिक टू। तुम्हारा समय समाप्त होता है। अब कैसा होगा अगर मैं तुम्हारे को बताऊं कि भाई जो भी मूवी का तुमने नाम लिखा हो उससे भी ज्यादा सड़ी हुई पिक्चर इस टाइम पर सिनेमा हॉल्स में रिलीज हो चुकी है। एक ऐसी मूवी जिसको फ्री में भी कोई देखने को तैयार नहीं हो रहा, कुत्ते भौंक रहे हैं सिनेमा हॉल के अंदर। इस फिल्म का नाम है पृथ्वीराज। जी हाँ, और क्यों मैं ये बात बोल रहा हूं कि फ्री में भी कोई देखने को तैयार नहीं हो रहा, ये आपको इस वीडियो के एंड तक पता चल जाएगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और अगर वीडियो कहीं पर भी पसंद आए तो यार लाइक का बटन जरूर दबा देना। दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में जिसका नाम है Bhaktology, अंधभक्तों की शाखा, जहां पर हम लोग जम करके इन चड्डीधारी चिंटुओं की वाट लगाते हैं और साथ ही इनकी सुप्रीम लीडर्स की खाट लगाने का काम करते हैं। आज बात करेंगे akshay kumar bhakt कनाडा कुमार के बारे में। ऐसा लग रहा है कि बहुत जल्दी इस आदमी के हाथ में भीख का कटोरा आने वाला है। और कैसे ना हो यार, नरेंद्र मोदी जिसके भी पास जाते हैं, जिसकी भी जिंदगी में जाते हैं, उसकी जिंदगी में पनौतियां ही पनौतियां आ जाती हैं। नरेंद्र मोदी डोनाल्ड ट्रंप के पास गए, पनौतियां लग गई, इलेक्शन हार गया। नरेंद्र मोदी कंगना रनौत के पास गए, पनौतियां लग गई, पिक्चर ने पहले दिन एक करोड़ कमाने का काम किया, तीसरे चौथे दिन पे 20 टिकटें बिकी पूरे इंडिया के अंदर, पूरी तरीके से पनौती लग गई करियर के ऊपर। और वही चीज इस टाइम पर कहीं ना कहीं भक्त कनाडा कुमार के साथ भी होती हुई नजर आ रही है। खबर ये निकल करके आ रही है कि पिक्चर तो बुरी तरीके से फ्लॉप हो चुकी है, लेकिन उससे भी बड़ी पनौतियां मैं आपको बताने वाला हूं खबरों के माध्यम से इस वीडियो के अंदर। अब सबसे पहले आपके सामने रखना चाहता हूं सबसे पहली खबर कि भाई आखिरकार कैसे ये पिक्चर जो है पूरी पनौतियों के घेरे में आ चुकी है और अक्षय कुमार जो है भीख का कटोरा बहुत जल्दी पकड़ने वाला है। अपनी स्क्रीन पर देखिए पिंक विला के माध्यम से सम्राट पृथ्वीराज मूवी, चौहान मूवी की ओपनिंग जो है इसकी बॉक्स ऑफिस की एस्टिमेटेड कलेक्शन पता है कितनी हुई है? इसकी एस्टिमेटेड कलेक्शन 10 करोड़ के आसपास एस्टिमेट करी गई थी, लेकिन इसके भी काफी कम पे ये कलेक्शन कर रही है। सोचिए जरा, जो मूवी अभी रिसेंटली आई थी ना भूल भुलैया 2, उसके पहले दिन की कलेक्शन 10 करोड़ से ऊपर थी और उस पर कार्तिक आर्यन था जो कि एक नया एक्टर है। लेकिन यहां पर भक्त कनाडा कुमार भाई 30 साल से एक्टिंग कर रहा है, एक्टिंग कर करके इसकी दाढ़ियां सफेद हुई जा रही हैं, लेकिन आज ये इस मुकाम पर पहुंच चुका है कि इसकी पिक्चरों में पूरी तरीके से पनौती लग रही है। और करो और फैलाओ प्रोपेगेंडा को और सिनेमा को यूज करो प्रोपेगेंडा के लिए, यही होगा तुम्हारी जिंदगी के अंदर। लेकिन ये मूवी सबसे बड़ी फ्लॉप फिर भी मैं क्यों कह रहा हूं, देखिए धाकड़ आई थी पिछले हफ्ते और धाकड़ ने पहले दिन एक करोड़ कमाने का काम किया था, वो इससे भी बड़ी फ्लॉप थी। लेकिन फिर भी अगर हम इसको समअप करके देखें तो यही एक्चुअल बड़ी फ्लॉप गिनी जाएगी। क्यों? क्योंकि इस मूवी के प्रमोशन के लिए भाई पूरा बीजेपी का कैबिनेट, मोदी सरकार का पूरा कैबिनेट व्यस्त था। आपको मैंने दो दिन पहले वीडियोस में दिखाया था किस तरीके से केंद्र मंत्री जो है अमित शाह जैसे बड़े लेवल के मंत्री इसकी पिक्चर का प्रमोशन करने का काम कर रहे थे, स्क्रीनिंग पे जा रहे थे, अपनी वाइफ के साथ स्क्रीनिंग पे जा रहे थे। इसके अलावा भी हमारे देश के और बड़े-बड़े मंत्री इस आदमी की पिक्चर की स्क्रीनिंग पे नजर आए। भक्त कनाडा कुमार, इसकी पिक्चर को प्रमोट करने का काम किया जा रहा था, क्योंकि यह कहा जा रहा था कि इस पिक्चर से हिस्ट्री पढ़ाने का काम किया जा रहा है। भाई ये कौन से तरीके की तुम हिस्ट्री पढ़ा रहे हो? अभी इसकी पोल भी आगे खोलने का काम करूंगा कि किस तरीके की हिस्ट्री ये लोग पढ़ाने का काम कर रहे थे। लेकिन ये अपने आप में बड़ी चीज एक है, अगर आप समअप करके देखें कि पूरा बीजेपी का कैबिनेट, ये तो एक बात है। दूसरा, योगी सरकार का पूरा कैबिनेट, खबर निकल करके आई थी कि यूपी का पूरा कैबिनेट पिक्चर की स्क्रीनिंग में गया हुआ है। यहां पर दूसरी तरफ प्रदेश के अंदर अराजकता फैल रही है, लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ा पड़ा है बुरी तरीके से, और पूरा कैबिनेट जो है वो मिलकर के akshay kumar bhakt कनाडा कुमार की पिक्चर देखने में व्यस्त था। और इससे भी तीसरा पॉइंट ये है, ये सबसे बड़ी फ्लॉप क्यों गिनी जा सकती है, क्योंकि बीजेपी के ऑलमोस्ट जितने भी स्टेट्स हैं वहां पर इस मूवी को टैक्स फ्री कर दिया गया है। अब लेकिन मैं क्यों ये बात बोल रहा हूं कि ये मूवी फ्री में भी लोग देखना नहीं चाहते, वो आगे चल के आपको एक और खबर दिखाऊंगा, एक सरप्राइज न्यूज दिखाऊंगा जिसको देखकर आपको पूरी कहानी और भी क्लियरली समझ आएगी। लेकिन ये अपने आप में बड़ी बात है, पूरी बीजेपी लगी हुई थी, पूरी भक्तों की मंडली लगी हुई थी, पूरा IT cell लगा हुआ था, इनफैक्ट गोदी मीडिया ये भी पूरे तरीके से भाई लग रखा था इस आदमी की पिक्चर को प्रमोट करने के लिए, और जैसे तैसे करके पिक्चर चल जाए। सोचिए इतने बड़ी मशीनरी एक पिक्चर के लगी हुई थी उसको प्रमोट करने के लिए, उसके बावजूद अगर वो पिक्चर पहले दिन पे एस्टिमेटेड 10 करोड़ से भी कम कमाती है, और ये पहले दिन की कमाई है, आगे के दिनों में क्या हालत होगी, अगले मंडे को क्या हालत होगी, ये आप सोच भी नहीं सकते हो। ये पिक्चर मुंह के बल जमीन पर गिरने वाली है। अगर पूरे कैबिनेट के बाद, पूरे प्रचार तंत्र के बाद, वो प्रचार तंत्र जो मोदी का प्रचार करता है इलेक्शंस के अंदर, वो लगने के बाद भी अगर ये पिक्चर फ्लॉप हो जाती है तो भाई इससे बड़ा फ्लॉप इस दुनिया में कोई भी मूवी, इससे कबाड़ा कोई भी मूवी नहीं हो सकती। मैं फिर से आपको क्लैरिफाई कर देना चाहता हूं, बहुत सारे भक्तों को यहां पर खुजलियां मच रही होंगी कि भाई यहां पर सम्राट पृथ्वीराज चौहान के अगेंस्ट मैं कुछ नहीं बोल रहा हूं, वो बहुत ग्रेट थे, सम्राट थे, बहुत अच्छे आदमी थे, बहुत ग्रेट रूलर थे। लेकिन यहां पर बात हो रही है सिनेमा को यूज करने के बारे में, यहां पर बात हो रही है आखिरकार किस तरीके से बीजेपी जो है बॉलीवुड को कैप्चर करने में लगी हुई है, जिससे कि वो अपने प्रोपेगेंडा को बार-बार बार-बार लोगों के बीच में स्प्रेड कर पाए और फिल्मों को यूज कर पाए इसी तरीके से। लेकिन जैसे मैंने बताया, नरेंद्र मोदी का वही हिसाब किताब है, ये कहावत इनके ऊपर फिट बैठती है, ऐसा कोई सगा नहीं जिसको इन्होंने ठगा नहीं। जो भी आदमी इनके पास आता है वो बुरी तरीके से ठग लिया जाता है। पहले ट्रंप को ठग लिया, उसके बाद कंगना रनौत आई, बुरी तरीके से उनकी हालत खराब हो गई, भीख का कटोरा ऑलरेडी वो पकड़ चुकी है, और अब कनाडा कुमार की भी वही हालत हो चुकी है। इसी के बीच में आपको ये दिखाना चाहता हूं कि बॉलीवुड के जो लोग हैं वो भी कोई कम नहीं है, चाहे वो कनाडा कुमार हो, चाहे वो शाहरुख खान हो। कल शाहरुख खान के माध्यम से भी एक न्यूज निकल कर आई जहां पर यह पता चला कि शाहरुख खान एक मूवी लेकर आ रहे हैं 2023 में, ट्रेलर लॉन्च किया बकायदा उन्होंने और ये बताया कि जवान नाम की एक मूवी लेकर के आ रहे हैं। बॉलीवुड में अब लोग समझ चुके हैं कि भाई किस सेंटिमेंट को इस्तेमाल करने का काम करना है, किस सेंटिमेंट पे लोग बेवकूफ बनेंगे, सिनेमा हॉल्स तक जाएंगे। लेकिन फिर भी ऑन द होल ये चीज नजर आ रही है कि बॉलीवुड चाहे शाहरुख खान हो या फिर अक्षय कुमार हो, कहीं ना कहीं प्रोपोगंडा जो है या फिर कहीं ना कहीं ये जो पूरा सेंटिमेंट जिसको पूरे देश को बेवकूफ बनाया जा रहा है जिसको यूज करके, वो कहीं ना कहीं बॉलीवुड में भी इस टाइम पर बुरी तरीके से घुस चुका है और बॉलीवुड में आर्ट का कबाड़ा करने का वो चीज काम कर रही है, आर्ट को एक बड़ी इससे हानि पहुंच रही है। अब आपको दिखाना चाहता हूं कुछ और चीजें, मूवी का ट्रिविया भी आपको आगे चल के दूंगा। ये जो सम्राट पृथ्वीराज चौहान बनाई है, आखिरकार कितनी एफर्ट्स इसमें लगी हैं और क्या इसकी थूथू हो रही है, कुछ ट्रिविया भी दूंगा। लेकिन उससे पहले आपके सामने वो न्यूज रखना चाहता हूं जिस वजह से मैं ये कह रहा था कि भाई फ्री में भी इस पिक्चर को कोई देखने को तैयार नहीं हो रहा। जरा अपनी स्क्रीन पर देखिए, कंपनी जिसका नाम है नाइन ओ क्लॉक मीडिया, उसने ट्वीट करने का काम किया और ये बताया है, एक पूरा का पूरा ग्राफिक ट्वीट किया है। क्या लिखा है ग्राफिक में आपको पढ़ के बता देता हूं। ऊपर लिखा है सम्राट पृथ्वीराज और ऊपर उनका लोगो भी लगा है, नीचे लिखा गया है we as an agency have decided to declare a special holiday. वाह, इस घटिया पिक्चर को दिखाने के लिए स्पेशल हॉलिडे दी जा रही है, वो भी किस दिन? फोर्थ जून, यानी कि आज के दिन, जो कि ऑलरेडी सैटरडे है। नीचे जरा देखिए और क्या लिखा हुआ है कि superstar Akshay Kumar film Prithviraj, to show our solidarity to the last Hindu king Samrat Prithviraj Chauhan, we would be issuing free tickets for our employees and their family. यानी कि कंपनी का मालिक और ये कंपनी कह रही है कि ये मूवी जो है लास्ट हिंदू किंग के ऊपर बनी हुई है और इसलिए हम अपने एम्प्लॉइज को इसको फ्री में दिखाने का काम कर रहे हैं। लेकिन सोचिए, फ्री में दिखाने के बावजूद भी पिक्चर की कलेक्शन कितनी ज्यादा कम है, यानी कि फ्री में भी इसको लोग देखना नहीं चाहते। इनफैक्ट ये जो कंपनी है ना, मैं आपको जरा थोड़ी सी और इसके बारे में डिटेल्स दे देना चाहता हूं। आपको इसको देख के लगेगा कि शायद बहुत सारे लोग ऑर्गेनिकली ऐसे निकल करके आ रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। ये जो नाइन ओ क्लॉक वाली मीडिया कंपनी है ये ऑलरेडी ऐसा काम पहले भी कर चुकी है। जरा अपनी स्क्रीन पर देखिए, बच्चन पांडे, थोड़े दिन पहले अक्षय कुमार की मूवी आई थी, मुंह के बल गिरी थी, उसमें भी इस कंपनी ने फ्री में टिकट्स बांटने का काम किया था अपने एम्प्लॉइज को। यानी कि ये जो पूरी कंपनी है ये अक्षय कुमार और उनकी पीआर से जुड़ी हुई कंपनी है और इसीलिए ये फ्री में लोगों को दिखाने का काम कर रही है। अक्षय कुमार को भी बात समझ आ चुकी है कि पिक्चर इतनी घटिया, इतनी बकवास है कि इसको पैसे देकर तो कोई नहीं देखने वाला, इसको फ्री में ही दिखाना पड़ेगा। लेकिन पनौती ऐसी है कि फ्री में भी कोई देखने नहीं जा रहा साला, देखेगा भी क्यों भाई पिक्चर जब इतनी घटिया। और मैं क्यों बार बार बोल रहा हूं पिक्चर घटिया है, उससे रिलेटेड कुछ फोटोज आपके सामने और न्यूज भी आपके सामने रखना चाहता हूं। जरा अपनी स्क्रीन पर देखिए, ये है इस पिक्चर के सीन का एक फोटो। जरा स्क्रीन पर जरा अपने ध्यान से देखिए, यहां पर सम्राट पृथ्वीराज चौहान जो कि बने हैं यहां पर अक्षय कुमार, वो बेड़ियों से बंधे हुए अपने आप को दिखा रहे हैं। और बेड़ियां किस तरीके से बंधी हुई हैं जरा जूम करके आपको दिखाना चाहता हूं स्क्रीन के ऊपर। भेड़ियां यहां पर बंधी हुई हैं और साथ में एक रस्सी बंधी हुई है जो कि ठीक से बंधी भी नहीं हुई है। जब इतनी घटिया एफर्ट्स के साथ, इतने ढकोसलेबाजी के साथ इस पिक्चर को बनाया गया है, तो आखिरकार लोग इसे देखेंगे क्यों? और इंटरेस्टिंग न्यूज दिखाना चाहता हूं, अक्षय कुमार जो कि आज की डेट में हिस्ट्री पढ़ाने का काम कर रहे हैं, उनकी अपनी हिस्ट्री क्या है जरा देखिए स्क्रीन के ऊपर एबीपी के माध्यम से।
लोगों को इतिहास पढ़ा रहे अक्षय कुमार पहली से दसवीं तक खुद तीन बार फेल हो चुके हैं। अच्छा, अब समझ आया कि एएनआई के इंटरव्यू में ये आदमी ये बात क्यों बोल रहा था कि हमारे हिंदू किंग्स के बारे में हमारी हिस्ट्री में पढ़ाया ही नहीं गया स्कूल के अंदर, क्योंकि भाई ये पढ़ता नहीं था, ये बार बार फेल होता था, तो इसको कहां से पता होगा। एक और फोटो आपकी स्क्रीन पर दिखाना चाहता हूं, जरा देखिए, इसी फिल्म का एक और स्क्रीनशॉट है या फिर फोटो देख कह लीजिए इसको। इस फोटो में अक्षय कुमार घोड़े के साथ चलते हुए आ रहे हैं और पृथ्वीराज चौहान का ये रोल कर रहे हैं। पर अक्षय कुमार पृथ्वीराज चौहान कम और हाउसफुल फोर के बाला ज्यादा लग रहे हैं। याद है आपको अक्षय कुमार ने एक फिल्म करी थी, उसमें उन्होंने बाला का रोल निभाया था, बाला बाला शैतान का साला। इसी के अलावा पनौतियां खत्म होने का नाम नहीं ले रही। जो सुशांत सिंह राजपूत के फैंस हैं वो इस टाइम पर बड़े लेवल पर इस मूवी को बॉयकॉट करने में लगे हुए हैं। जरा अपनी स्क्रीन पर देखिए, इस एक पूरे आपको ग्राफिक्स से समझ आएगा कि किस तरीके की बातें चल रही हैं ये सुशांत सिंह राजपूत के फैंस के बीच में। यहां पर बताया गया है कि ये मूवी जो है सुशांत सिंह राजपूत इसकी पहली चॉइस थे, लेकिन बाद में उनसे मूवी छीन ली गई थी और अक्षय कुमार ने उनसे रॉब करने का काम किया था इस मूवी को। इसलिए जितने भी सुशांत सिंह फैंस हैं इस मूवी को बॉयकॉट करें, उसको देखने ना जाएं। मतलब पहले तो पिक्चर ऑलरेडी बर्बाद है, उसके बाद आप फ्री में टिकट्स बांटने का काम कर रहे हो, उसके बाद सुशांत सिंह राजपूत के जो फैंस हैं वो भी आपकी पिक्चर को बॉयकॉट करने का काम कर रहे हैं। भाई कितनी सारी पनौती। अब जहां पर इतनी सारी बातें हो ही चुकी है, वहीं पर स्पॉयलर्स की भी बहुत सारी बात करी जा रही है और लोग जो है इस पिक्चर की एंडिंग को लिखने का बार बार काम कर रहे हैं, जिसकी वजह से अक्षय कुमार जो है पूरी तरीके से उनकी हालत खराब हो चुकी है। अपनी स्क्रीन पर देखिए एएनआई के माध्यम से Akshay Kumar urges people to avoid posting spoilers about Samrat Prithviraj, और ये एएनआई ने डालने का काम किया इस न्यूज को। और इसी को रिट्वीट करके एक Twitter यूजर ने लिखा है कि पृथ्वीराज डाइज, यानी कि पिक्चर की एंडिंग को लिखने का यहां पर काम किया है। और ऐसे बहुत सारे ट्वीट हैं जहां पर स्पॉयलर्स देने का काम कर रहे हैं लोग मिलकर के Twitter के ऊपर। दोस्तों अक्षय कुमार की कुछ पिक्चरें बहुत बढ़िया और एक्चुअली में देखने लायक है। मैंने खुद हॉल पर जाकर के देखी है एयरलिफ्ट जैसी मूवीज जो कि एक्चुअली मीनिंगफुल सिनेमा है और कहीं ना कहीं उसमें एफर्ट डालने की उन्होंने कोशिश करी। लेकिन भाई इसके बारे में हम क्या ही बात करें, बयालीस दिन के अंदर इस पिक्चर को बनाने का काम किया गया है। सोचिए क्या ही एफर्ट यहां पर डाली होगी इन्होंने। और साथ ही जब आप आर्ट और प्रोपेगेंडा को मिलाने की कोशिश करते हो ना, तो ये होता है उसका पूरा रिजल्ट। सबसे पहले हमने देखा कंगना रनौत के साथ ये हुआ और वही चीज अक्षय कुमार के साथ भी होती नजर आ रही है। आप अक्षय कुमार की जितनी भी पुरानी पिक्चर उठा के देख लेंगे जो पिछले टाइम में आई है, सारी की सारी प्रोपेगेंडा के ऊपर बेस्ड थी और बार बार अपनी पिक्चरों के माध्यम से बीजेपी का प्रोपेगेंडा, उनका एजेंडा इसने चला करके दिखाने की कोशिश करी थी। लेकिन आज की डेट में ये आदमी कहां पर पहुंच चुका है और इसके कमबैक के भी आसार इस टाइम पर बहुत कम लग रहे हैं, क्योंकि अब अगर ये ऐसा कुछ बनाएगा जहां पर बीजेपी का प्रोपेगेंडा नहीं होगा तो इसको बीजेपी से लात पड़ेगी। इसी के साथ दोस्तों इस वीडियो को यही खत्म करना चाहता हूं। बॉलीवुड के बारे में इसलिए मैं इतनी ज्यादा बात कर रहा हूं क्योंकि बॉलीवुड में भक्त बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं, बॉलीवुड में प्रोपेगेंडा बहुत ज्यादा बढ़ चुका है और बीजेपी जो है बॉलीवुड को पूरी तरीके से कैप्चर करने में इस टाइम पर लगी हुई है। अब भाई जहां पर भक्त है वहां पर Bhaktology तो होगी ना, तो इसी तरीके से भक्तों की वाट लगाएंगे, इसी तरीके से बॉलीवुड के भक्तों की वाट लगाएंगे। कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। अगर पसंद आया तो नीचे दिए लाइक के बटन को, Subscribe के बटन को और बेल आइकन को जरूर दबाइए। और साथ ही अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है तो नीचे दिए ज्वाइन के बटन को दबाइए। ज्वाइन का बटन ना दिखे तो डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन का लिंक है, उसको क्लिक करके आप लोग इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। मुलाकात होगी आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में।